Hello everyone, this is Amit Chaturvedi and I welcome all of you in Versatilebrains. दोस्तों, जो spoken english class की सीरीज़ चल रही है उसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं there was were का यूज़। और ये देयर का यूज़ कब होता है, कहाँ होता है और कैसे हम इसे यूज़ करते हैं, आज हम डिटेल में ये सब कुछ सीखने वाले हैं। अ, दोस्तों, इसके पहले भी हमने ग्रामर में बहुत सारे टॉपिक्स डिस्कस कर लिए हैं, जिसमें सबसे पहले हमने मॉडल्स डिस्कस किया था, उसके बाद हमने टेंसेस डिस्कस किए थे और अ, कई सारे वोकेबलरी के वीडियोस भी हम इस चैनल पर डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उन वीडियोस को देख सकते हैं। ये सारे वीडियोस आपको कंपटीशन एग्जाम में हेल्प करेंगे, चाहे वो बैंकिंग का एग्जाम हो, रेलवे हो, सी टेट हो, एसएससी हो, नेट हो, या फिर ऐसा कोई भी एग्जाम जहां पर इंग्लिश पूछी जाती है, वहां पर ये वीडियोस आपको हेल्प करेंगे। दोस्तों, इन अ, वीडियोस की हेल्प से आपकी स्पोकन इंग्लिश भी इम्प्रूव हो जाएगी, आप एडवांस रूल सीख जाएंगे ग्रामर के, ग्रामर के ऊपर आपकी कमांड बन जाएगी और आप कंपटीशन एग्जाम के लिए भी एकदम तैयार हो जाएंगे। तो दोस्तों, इन वीडियोस को ज़रूर देखें और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाले वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो है there was were का। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये रहा हमारा आज का यूज़ there was were, और इसको हम देखेंगे कि हम इसे कैसे, कब और कहाँ यूज़ करते हैं और डिटेल में इसको समझेंगे। तो दोस्तों, जिस जैसा कि हमने इसके जस्ट पीछे देयर इज आर का यूज़ पढ़ा था, सेम बिल्कुल वैसा ही है, बस इसमें वॉज वर यूज़ हो रहा है। इसका मतलब ये पास्ट फॉर्म में होता है और पास्ट फॉर्म में आपको देखने को मिलेगा कि इस सेंटेंस के लास्ट में आपको था मिलेगा हमेशा। जैसे आप ये नीचे एग्जाम्पल देख रहे हैं कि जंगल में एक शेर था, ठीक है। इस था के अलावा भी यहाँ पर कुछ और पहचानें होती हैं जो हमें याद रखनी है। वो ये हैं कि देयर का जो सेंटेंस होगा वॉज वर का, उसमें सब्जेक्ट नहीं होगा। देखिए इस सेंटेंस में कोई सब्जेक्ट नहीं है, मैं, हम, तुम, वे, वह, उसका, हमारा, तुम्हारा, ऐसा कुछ भी नहीं है। दूसरी चीज़, ये जो सेंटेंस होते हैं ये प्लेस या टाइम से स्टार्ट होते हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे शुरू में प्लेस लिखा हुआ है जंगल में, ये प्लेस है, तो there was were का सेंटेंस हमेशा प्लेस से शुरू होगा। और तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, ये कौन था या फिर क्या था, इस इन दोनों में से किसी एक क्वेश्चन का आंसर देगा सेंटेंस। जैसे जंगल में एक शेर था, जंगल में कौन था या फिर जंगल में क्या था, ये इस क्वेश्चन का आंसर दे रहा है, जंगल में एक शेर था। चलिए अब जान लेते हैं कि इस तरह के सेंटेंसेस को हम इंग्लिश में कैसे बनाते हैं स्ट्रक्चर्स की मदद से।
तो दोस्तों ये रहा हमारा पॉजिटिव स्ट्रक्चर। आपको सबसे शुरू में सेंटेंस के देयर लिखना है, फिर उसके बाद या तो वॉज लगाना है या फिर वर लगाना है, और फिर लिखना है ऑब्जेक्ट, उसके बाद प्लेस और टाइम। अब सवाल ये है कि वॉज कहाँ लगाएंगे और वर कहाँ लगाएंगे। तो वॉज वर लगाने का तरीका बिल्कुल वैसा ही है जैसे हमने इज और आर यूज़ किया था। आपको ये ऑब्जेक्ट ध्यान से देखना है, अगर ये ऑब्जेक्ट सिंगुलर होगा यानी एक होगा तो आप वॉज यूज़ करोगे, और अगर ये ऑब्जेक्ट प्लूरल होगा यानी एक से ज़्यादा कितना भी होगा तो हम वर यूज़ करेंगे। तो सिंगुलर के साथ आपको वॉज यूज़ करना है और प्लूरल के साथ आपको वर लगाना है। दोस्तों जब आप नेगेटिव सेंटेंस बनाएंगे तो आपको देयर लिखना है सबसे शुरू में, उसके बाद वॉज वर लगाना है, उसके बाद लिखना है नॉट, फिर आएगा ऑब्जेक्ट। ये ऑब्जेक्ट आप पहले ही देख लेंगे, अगर ये सिंगुलर होगा तो आप वॉज लिख दोगे और प्लूरल होगा तो वर लिख दोगे। ऑब्जेक्ट के बाद हमें लिखना है प्लेस टाइम और लास्ट में लगाना है फुल स्टॉप। दोस्तों तीसरा जो हमारा एग्जाम्पल, अ, सॉरी स्ट्रक्चर है वो है यस नो क्वेश्चन का, यानी अगर सेंटेंस के शुरू में क्या होगा तो हम वॉज वर को शुरू में लिख देंगे और आप ऑब्जेक्ट पहले ही ध्यान में रखेंगे, सिंगुलर होगा तो वॉज लगाओगे और प्लूरल होगा तो वर लगाओगे। उसके बाद आप लिखोगे देयर और लास्ट में हम प्लेस टाइम लिख के क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। ऐसे ही हमें डब्ल्यू एच फर्स्ट में करना है, यानी अगर सेंटेंस में कौन, कैसे, क्या, कब, कहाँ, कैसे, क्यों, कब से और कितने बजे, इनमें से कोई शब्द आता है तो वो हम सबसे शुरू में लिखते हैं। उसके बाद हम लगाते हैं वॉज या वर, फिर हम लिखते हैं देयर, उसके बाद ऑब्जेक्ट और फिर प्लेस टाइम। और ऐसा ही हमें लास्ट स्ट्रक्चर डब्ल्यू एच सेकंड में करना है। आपको सबसे शुरू में डब्ल्यू एच सेकंड कौन सा, कौन सी, कौन से, किसका, किसकी, किसके या कितना, कितनी, कितने लिखना है। उसके बाद आपको यहाँ पर नाउन लगाना है। ये लास्ट जो वीडियो था उसमें भी मिसिंग था और यहाँ पर भी मिसिंग है। आपको डब्ल्यू एच सेकंड के बाद हमेशा नाउन लिखना होता है, जैसे कौन सा पेन, किसका घर, कितना पानी, तो how much, uh, water, uh, whose pen या हुज शर्ट, ये नाउन यहाँ पर डब्ल्यू एच सेकंड के तुरंत बाद आएगा और उस नाउन के बाद आप लिखोगे वॉज वर, है ना। तो वॉज वर लगाएंगे, फिर उसके बाद लिखेंगे देयर, फिर आएगा ऑब्जेक्ट और लास्ट में प्लेस टाइम। ये ऑब्जेक्ट यहाँ पर नहीं आएगा क्योंकि आप आगे नाउन लिख दोगे, जैसे कि, अ, जंगल में, अ, कितने पेड़ थे, तो हाउ मेनी ट्रीज, आपने ट्रीज यहीं पे लिख दिया नाउन की जगह, तो हाउ मेनी ट्रीज। फिर हम ट्रीज के हिसाब से यहाँ पर लगाएंगे वर, देयर, इन जंगल, ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे नहीं आया। तो ये नाउन याद रखिएगा, अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो डब्ल्यू एच सेकेंड के तुरंत बाद यहाँ पर नाउन आएगा, उसके बाद हम लिखेंगे वॉज वर। चलिए अब इसके कुछ एग्जाम्पल समझ लेते हैं जिससे आपको ये और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो आज का जो पहला प्रैक्टिस सेंटेंस है वो है चाय में शक्कर नहीं थी। तो हमने सबसे शुरू में लिखा देयर, और शुगर हमेशा ये जो ऑब्जेक्ट है ये सिंगुलर होती है तो हम लिखेंगे वॉज, उसके बाद आप लगाओगे नॉट, फिर शुगर और लास्ट में प्लेस इन टी, तो there was not sugar in tea, चाय में शक्कर नहीं थी। फिर अगला जो सेंटेंस है वो है कल किसका मैच था। देखिए किसका आया और मैच है तो ये मैच जो है ये नाउन है, ये किसका के तुरंत बाद आएगा तो हुज मैच, ठीक है, हमने शुरू में लिख दिया। अब ये मैच सिंगुलर है तो हम लिखेंगे वॉज, फिर देयर और यस्टरडे, ये टाइम लास्ट में। तो कल किसका मैच था, तो whose match was there yesterday. अगला जो, अ, एग्जाम्पल है वो है अमेरिका में ज्वालामुखी नहीं थे। देखिए नहीं लिखा हुआ तो ये नेगेटिव सेंटेंस है, तो हम देयर से शुरू करेंगे, there वर नॉट वॉल्केनोज, ये जो ज्वालामुखी है ये प्लूरल है, तो there were not volcanoes in America. ठीक है, वॉल्केनोज यानी ज्वालामुखी। अगला जो एग्जाम्पल है वो है क्या स्कूल में टीचर्स थे। अब देखिए टीचर्स जो है ये प्लूरल है तो हम वर यूज़ करेंगे और शुरू में क्या लिखा हुआ है तो वॉज वर शुरू में आएगा, तो were there teachers in school, were there teachers in school, ये सेंटेंस बन गया। और आज का जो लास्ट एग्जाम्पल है वो है जंगल में एक शेर था, तो ये बनेगा देअर। अब यहाँ पर एक शेर है तो हम लिखेंगे वॉज आ लॉयन या फिर वन लॉयन, और जंगल में यानी इन फॉरेस्ट, तो जंगल में एक शेर था तो there was a lion in forest. तो आई होप कि आपको there was were का यूज़ समझ में आ गया होगा। अब आप मन से कुछ सेंटेंसेस इसी तरह से लिखिएगा हिंदी में और फिर उनको स्ट्रक्चर्स की हेल्प से इंग्लिश में बनाने की कोशिश कीजिएगा। और अगर आपको फिर भी कोई डाउट आता है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं और आगे आने वाले वीडियोज़ में हम वो डाउट्स भी डिस्कस कर सकते हैं। अगर आपको कुछ कहना है, पूछना है, बताना है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं या फिर फेसबुक पर इस यूज़र नेम के साथ सर्च करके भी आप मुझे मैसेज भेज सकते हैं। दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। इस चैनल पर और भी कई सारी प्लेलिस्ट हैं ग्रामर से रिलेटेड, वोकेबलरी से रिलेटेड और यूपीएससी आईएएस सक्सेस स्टोरीज़ भी यहाँ पर हैं लगभग 120-30 के आसपास, तो आप उन वीडियोस को भी जाकर देख सकते हैं, वो आपके मोटिवेशन में आपको हेल्प करेंगे। तो अभी फ़िलहाल अपन मिलेंगे देअर के अगले यूज़ के साथ जिसमें हम पढ़ेंगे देयर विल बी। तब तक के लिए बाय बाय।